Welcome guys, मैं विजय, आप देख रहे हैं Dhansingh pur study channel. Guys, इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं Uttar Pradesh के लखीमपुर ज़िले की हिस्ट्री, पूरा इतिहास गाइस, इसका कैसे नाम पड़ा है और कितने पर्यटक स्थल हैं, कितनी जनसंख्या है और कितने गांव हैं, कितने ब्लॉक हैं, कितनी तहसील हैं और प्रमुख पर्यटक स्थलों के बारे में आप लोगों को फुल जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा और किस इसका नाम कैसे पड़ा लखीमपुर खीरी। तो गाइस आप लोग फ्राग मंदिर देख पा रहे होंगे, तो इसका इतिहास पहले बता देते हैं आप लोगों को। भूगोल है, सबसे पहले इस जगह को लक्ष्मीपुर के नाम से जाना जाता था और पुराने समय में यहाँ खर के वृक्षों से घिरा हुआ था, अतः खीरी नाम खर के वृक्षों का प्रतीक है। और यहाँ के प्रमुख पर्यटक स्थलों में Gola_gokaran_Nath, Gola_gokaran_Nath, छोटी काशी जो कि गोला में स्थित है गाइस, देवकली और लिलोटी नाथ और फ्राग मंदिर और अठारह सौ साठ ईस्वी से अठारह सौ सत्तर ईस्वी के विशेष रूप से प्रसिद्ध हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से लगभग छिहत्तर सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर से यह जिला Uttar Pradesh ka sabse bada Jila है। तो गाइस जब शिव मंदिर की बात करते हैं, यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। Gola_gokaran_Nath को छोटी काशी के नाम से जाना जाता है। माना जाता है कि भगवान शिव ने रावण की तपस्या से प्रसन्न होकर उन्हें वरदान दिया था। रावण ने भगवान शिव से यह प्रार्थना की थी कि उनके साथ लंका चलें और हमेशा के लिए लंका में रहें। भगवान शिव रावण की इस बात से राजी हो गए, लेकिन उनकी यह शर्त थी कि वह लंका छोड़कर अन्य किसी और स्थान पर नहीं रहेंगे। रावण इस बात के लिए तैयार हो गया और भगवान शिव और रावण को लंका लंका के लिए अपनी यात्रा आरंभ कर दी आरंभ कर दी। इस मंदिर में स्थित शिवलिंग पर रावण के अंगूठे का निशान वर्तमान समय में भी मौजूद है। प्रत्येक वर्ष चे, चैत माह में चैती के मेले का आयोजन किया जाता है। तो गाइस लिलौटी नाथ मंदिर के बारे में बताते हैं। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। शारदा मार्ग पर स्थित लिलौटी नाथ लखीमपुर से नौ किलोमीटर की नौ नौ किलोमीटर दूर पर स्थित माना जाता है। इस मंदिर में स्थित शिवलिंग की स्थापना महाभारत काल के दौरान द्रोणाचार्य के पुत्र अश्वत्थामा ने की थी। कुछ समय के पश्चात यहाँ यहाँ के पुराने राजा मेहवा ने मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया था। मंदिर में स्थित शिवलिंग अत्यंत अद्भुत है, क्योंकि प्रतिदिन शिवलिंग के कई बार रंग बदलते रहते हैं। इसके अतिरिक्त यहाँ रहने वाले लोगों को मानना है कि अश्वत्थामा अमर है और प्रतिदिन मंदिर का मंदिर का द्वार खुलने से पहले उसमें भगवान शिव पर पूजा अर्चना कर जाते हैं। प्रत्येक वर्ष जुलाई माह में प्रत्येक दिन और हर महीने में आने वाली अमावस्या को मेले का आयोजन किया जाता है। मेढक मंदिर लखीमपुर से सीता सीतापुर मार्ग पर स्थित है। लखीमपुर से बारह किलोमीटर की दूरी पर आयल शहर फ्राग मंदिर के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। इस मंदिर का निर्माण अठारह सौ अस्सी ईस्वी में अठारह सौ सत्तर ईस्वी में करवाया था। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इस मंदिर की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि यहाँ मंदिर मेढक के आकार में बना हुआ है। मंदिर में दो प्रवेश द्वार हैं, जिसका प्रमुख द्वार पूर्व की दिशा और दूसरा दक्षिण की दिशा की ओर खुलता है। मंदिर के ऊपर लगा हुआ छत्र स्वर्ण से निर्मित है, जिसमें नटराज जी की नृत्य करती हुई मूर्ति चक्र के अंदर मंदिर के शीर्ष पर विद्यमान है, जो कि सूर्य की दिशा के अनुसार घूर्णन करता है, जो कि विस्मयकारी है। मैकलगंज की गाइस बात करते हैं। मैकलगंज लखीमपुर जिले का एक कस्बा है, जो कि लखीमपुर से करीब चौवन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह नेशनल हाईवे ट्वेंटी फोर पर स्थित है। यहाँ के गुलाब जामुन प्रदेश भर में मशहूर है। मैकलगंज के दक्षिण में गोमती नदी के तट पर बाबा पारसनाथ का प्रसिद्ध मंदिर है। यहाँ महाभारत काल का मंदिर है। इस मंदिर में छः छः शिवलिंग है। पांच शिवलिंग की पूजा पांच पांडव करने आते थे और एक शिवलिंग की पूजा अश्वत्थामा करते थे, जो कि द्रोणाचार्य के पुत्र थे। गोमती नदी से दक्षिण उत्तर की ओर बहती है। यह शुभ माना जाता है और दक्षिण मंदिर के पश्चिम सिद्ध बाबा का स्थान है। मंदिर के दक्षिण कुछ टूटी हुई मूर्तियां रखी है। यहाँ के पूर्वजों ने बताया कि मूर्ति मोहम्मद गोरी ने तोड़ी थी। जब उसने मंदिर पर आक्रमण किया था तो यहाँ सांप और बिच्छू उसकी सेना लोहा लिया और उसकी सेना को ख़त्म कर दिया। देवकली मंदिर गाइज, देवकली मंदिर एक ऐतिहासिक मंदिर है। यहाँ मंदिर Uttar Pradesh के लखीमपुर ज़िले से सात किलोमीटर दूरी पर स्थित है। भागवत गीता के अनुसार परीक्षित ने अपने बेटे के जन्म पर नाग यज्ञ का आयोजन किया था। सभी सांप यज्ञ मंत्र की शक्ति से उस हवन में कूद कुंड में कूद पड़े और इस यज्ञ के पश्चात उस क्षेत्र में कभी कोई सांप नहीं पाया गया। और ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर की पवित्र धरती इस जगह पर किसी सांप को आने नहीं देती है। इस मंदिर का नाम भगवान ब्रह्मा पुत्र ब्रह्मा की पुत्री देव देवकाली के नाम पर रखा गया, क्योंकि उन्होंने इस स्थान पर कड़ी तपस्या की थी। तो गाइस जब इसकी बात करते हैं जनसंख्या की, तो जनसंख्या 2011 के जनगणना के अनुसार चालीस लाख इक्कीस हज़ार दो सौ तैंतालीस जनसंख्या यहाँ की थी। जनसंख्या घनत्व की बात की जाए 524 किलोमीटर के हिसाब से है। क्षेत्रफल की क्षेत्रफल इसका देखा जाए तो गाइस छिहत्तर सौ अस्सी किलोमीटर है। अगर समुद्र समुद्र तल से ऊंचाई की अगर बात की जाए गाइस तो एक सौ सैंतालीस मीटर या चार सौ बयासी फीट ऊंचाई है। इसकी जलवायु की गाइस अगर बात की जाए इसकी तो कापेन है। इसकी तापमान की गाइस अगर बात करें तो ग्रीष्मकालीन तापमान जो है तैंतालीस सेल्सियस से एक सौ नौ फ़ारेनहाइट है और शीतकाल की बात की गाइस की जाए तो चार सेल्सियस और उनतालीस फ़ारेनहाइट है। अगर बाई गाइस देश की राजधानी से बात की जाए तो ये तीन सौ छप्पन किलोमीटर दूरी पर है लखीमपुर खीरी स्थित। अगर देश की राजधानी लखनऊ राज्य की राजधानी लखनऊ की बात की जाए तो एक सौ चौबीस किलोमीटर दूरी पर स्थित है। अगर पिन कोड की गाइस बात करें तो छब्बीस सत्ताईस जीरो एक इसका पिन कोड है। और गाइस गाड़ी की वाहन की बात की जाए तो यूपी इकतीस है। तो गाइस जब हम बात करते हैं इसकी ब्लॉकों की तो गाइस छः ब्लॉक हैं और और यहाँ के गाँव की अगर बात की जाए तो गाइस यहाँ पर आप लोग गाँव के नाम देख सकते हो यहाँ पर। तो गाइस टोटल देख पा रहे होंगे वर्तमान में जिले सत्रह सौ सत्तानवे राजस्व गांव हैं और नौ सौ पंचानवे ग्राम पंचायतें हैं। इसमें से अकेले मोहम्मदी तहसील में पाँच सौ पैंतीस राजस्व गांव हैं। इस संख्या से भी इस संख्या से भी मोहम्मदी तहसील की विशालता का पता लगाया जा सकता है। तो गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो तहसीलों का क्षेत्रफल, जनसंख्या और महिला पुरुष अनुपात भी आप लोग देख पाएंगे। तो स्क्रीन पर दे रखा है, आप लोग चाहें तो स्क्रीन सेट शॉट भी ले सकते हैं। और गाइस ग्रामों की बात करें कुल ग्राम, तो गाइस इसमें थोड़ा कम दे रखा है लिस्ट में क्योंकि बाद में जोड़ दिए गए थे। तो गाइस जब तहसीलों की बात करें तो गाइस आप लोग तहसील देख सकते हो, तहसीलों के नाम यहाँ पर दे रखे हैं, सात तहसीलें हैं। तो गाइस अगर टोटल थानों की बात की जाए तो तेईस थाने हैं, जो दो थाने ज़िले में और मिला दिए गए थे, अब टोटल पच्चीस थाने हो गए हैं। तो गाइस आप लोग देख पा रहे हैं जिस भी ज़िले में चौबीस थानों से ज़्यादा होते हैं वहाँ दो एसएसपी तैनात होते हैं। तो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ अपने शेयर कर दें। तो धर्म की गाइस बात की जाए तो जनगणना आधार पर गाइस दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के आधार पर हम आपको ये डिटेल्स दे रहे हैं। सबसे बड़े तीन धर्म है यहाँ पर, हिंदू धर्म जो कि गाइस सतहत्तर पॉइंट इकतालीस परसेंट आबादी है। इस्लाम की अगर बात की जाए गाइस मुस्लिमों की तो उन्नीस पॉइंट एक परसेंट है और सिखों की गाइस बात की जाए दो पॉइंट तिरसठ परसेंट है। अन्य की बात अगर गाइस की जाए तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे जीरो पॉइंट छियासी परसेंट है।
तो गाइस यहाँ पर आप लोग कुछ लखीमपुर खीरी की प्रमुख नदियाँ देख पा रहे होंगे, जिसमें से नदियों का प्रवाह कुछ शारदा, कोरियाला और उले, सरायन, चौका, गोमती, कटना और सराय और मोहन नदी हैं जो प्रमुख नदियाँ हैं। तो गाइस अब टेंड टेढ़ेनाथ मंदिर की गाइस बात करते हैं। यहाँ भोलेनाथ मंदिर गोमती नदी के किनारे बना है। यहाँ श्रावण मास में मेला लगता है। यहाँ पर लगभग हर समय श्रद्धालुओं द्वारा रामचरितमानस पाठ कराए जाते हैं और मनोकामनाएं पूर्ण करने वाले श्रद्धालुओं ने यहाँ पर कई धर्मशाला भी बनाए हैं। तो गाइस Uttar Pradesh के दुधवा नेशनल पार्क की बात करें गाइस, जो कि Uttar Pradesh के लखीमपुर खीरी ज़िले में है। तो गाइस इसकी स्थापना एक फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी को दुधवा नेशनल के जंगलों को राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया था। तो गाइस इसमें कुछ देख पा रहे होंगे, किशनपुर वन्य जीव विहार को दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में शामिल कर लिया गया था। इसे बाघ संरक्षित क्षेत्र में घोषित कर दिया गया था। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे दुधवा राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना के समय यहाँ पर बाघ, तेंदुए, गेंडा, हाथी, बारहसिंगा, चीतल, पाड़ा, काकड़ा, कृष्णा कृष्ण मृग और चौसिंगा सांभर पाए जाते थे और नील गाय, वाइल्ड डॉग, भेड़िया, लकड़बग्घा वगैरह वगैरह काफ़ी पाए जाते थे। आप लोग इनका नाम देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर। तो गाइस आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं सूरत भवन महल, जो कि पर्यटक स्थलों में शामिल है, लगभग नौ एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ है, जो कि लखीमपुर खीरी में है। तो गाइस गुरुद्वारा कोड़िया कौड़ियाला घाट साहिब, तो गाइस यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये भी एक पर्यटक स्थल है, सिखों का है। तो गाइस यहाँ पर देख पा रहे हैं सबसे निकटतम हवाई अड्डा अमौसी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, जो कि लखनऊ में है। यहाँ यह जगह खीरी से लगभग 150 किलोमीटर की दूरी पर। तो गाइस ये रहा लखीमपुर खीरी का मैप। तो देख पा रहे होंगे इसकी जो है नेपाल से भी सीमा लगती है और उत्तराखंड से इसकी सीमा लगती है, हरियाणा और दिल्ली से भी इसकी सीमा लगती है, राजस्थान से भी लगती है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार से इसकी सीमा लगती है। तो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें। हमारे चैनल पर एजुकेशनल टेक्निकल वीडियो आप लोगों को मिल जाएंगे। Thank you guys, next video में मिलते हैं, बाय बाय।